जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से study 24 with Vivek YouTube channel पे। जैसा कि आज है सिक्स जून और आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सिक्स जून के जितने भी इम्पोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन बनते हैं उन्हीं के बारे में। आप लोग इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ आप study 24 with Vivek YouTube channel के टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल निःशुल्क रहने वाली है। आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, आज की वीडियो में शानदार Current Affairs के क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं उन्हीं के लिए डिस्कस करने वाले हैं। तो देरी ना करते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो और देखते हैं आज के Current Affairs का क्वेश्चन नंबर वन दोस्तों क्या है। हाल ही में केंद्र सरकार ने यूको bank का प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया है? तो दोस्तों केंद्र सरकार ने अश्विनी कुमार को, ऑप्शन नंबर बी क्या है साथियों, राइट आंसर है अश्विनी कुमार को यूको bank का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है। अगर बात करें अश्विनी कुमार किनका स्थान लेंगे तो सोमा शंकर प्रसाद का, सोमा शंकर प्रसाद का स्थान लेने वाले हैं अश्विनी कुमार। अश्विनी कुमार वर्तमान में इंडियन bank के कार्यकारी निदेशक हैं और इन्होंने इससे पहले पंजाब नेशनल bank के मुख्य महाप्रबंधक के रूप में कार्य भी किया है। तो अश्विनी कुमार यूको bank के नए प्रबंध निदेशक के रूप में अब कार्य करने वाले हैं। नेक्स्ट दोस्तों देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू क्या है। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस शहर में यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन के एक क्षेत्रीय कार्यकाल की स्थापना को मंजूरी दी दी है? तो नई दिल्ली दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी क्या है, राइट आंसर है न्यू दिल्ली। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नई दिल्ली में यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन यानी यूपीयू के एक क्षेत्रीय कार्यालय की स्थापना को मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट दोस्तों बढ़ेंगे आगे और देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है कि हाल ही में तीसरी बार तीसरी भारत वियतनाम समुद्री सुरक्षा वार्ता किस शहर में आयोजित की जाएगी? दोस्तों ये भी नई दिल्ली में आयोजित की जाएगी। ऑप्शन नंबर ए क्या है, राइट आंसर है न्यू दिल्ली। तीसरी भारत वियतनाम समुद्री सुरक्षा वार्ता 31 मई 2023 को नई दिल्ली में आयोजित की गई है। दोस्तों वार्ता के दौरान भारत और वियतनाम ने समावेशी विकास अनुकूल सुरक्षित समुद्री वातावरण को बनाए रखने के तरीकों के बारे में चर्चा की है। नेक्स्ट दोस्तों देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ, हाल ही में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के राष्ट्रीय प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन किस शहर में दोस्तों किया गया है? दोस्तों राइट आंसर इसका है ऑप्शन नंबर डी गाजियाबाद में। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण एफ एस एस ए आई के लिए अत्याधुनिक राष्ट्रीय प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन किया है। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद शहर में। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखेंगे। हाल ही में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी ने किस देश में अपना विदेशी परिसर खोलने की स्थापना की है? कौन सा विदेशी परिसर है? तो पहले नंबर का विदेशी परिसर भारत किस देश में खोलने के लिए घोषणा की है? दोस्तों तंजानिया इसका राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर बी क्या है? करेक्ट आंसर है इसका। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है कि आईआईटी अक्टूबर 2023 में तंजानिया में 50 स्नातक छात्रों और 20 मास्टर छात्रों के बैच के साथ अपना पहला विदेशी परिसर खोलने की घोषणा की। आईआईटी मद्रास के तहत जंजीबार में नया आईआईटी परिसर स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में किस रेलवे जोन ने शहीदों के नाम पर ट्रेन के इंजनों का नामांकन किया है? तो दोस्तों किस जोन के, किस जोन की बात हो रही है? तो ऑप्शन नंबर दोस्तों ए यहाँ क्या है? राइट आंसर है उत्तर रेलवे जोन। भारत रेलवे के उत्तर रेलवे जोन ने शहीदों को श्रद्धांजलि देते हुए अपने डीजल इंजनों के नाम शहीदों के नाम पर रखने के लिए घोषणा की है। रेल मंत्री ने एक ट्वीट के माध्यम से वीडियो व तस्वीर शेयर करके इसकी जानकारी दी। उन्होंने एक इंजन पर छब्बीस ग्यारह मुंबई हमलों में शहीद हुए मेजर संदीप उन्नीकृष्णन का नाम लिखा गया है। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन, आज के वीडियो का शानदार क्वेश्चन है। हाल ही में भारत के किस एथलीट ने नीदरलैंड के टिलबर्ग में आयोजित टी मीटिंग 2023 एथलीट्स मीट के बाधा दौड़ इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number B Jyothi Yarraji. Bharat की एथलीट ज्योति याराजी ने नीदरलैंड के टिलबर्ग में टी मीटिंग 2023 एथलीट्स मीट में महिलाओं की 100 मीटर बाधा दौड़ स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में भारत यूरोपीय संघ संपर्क सम्मेलन किस राज्य में आयोजित किया गया है? तो दोस्तों भारत यूरोपीय संघ संपर्क सम्मेलन का आयोजन मेघ असम में दोस्तों किया गया है। Right answer option number B यहाँ पे करेक्ट है। और इसका आयोजन एक और दो जून को विदेश मंत्रालय भारत में यूरोपीय संघ प्रतिमंडल और एशियाई संगम के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर दोस्तों आज के वीडियो का नाइन्थ नंबर, हाल ही में किस देश ने चौथी बार पुरुष हॉकी जूनियर एशिया कप का खिताब जीता है? तो भारत ने। और किसको हरा के जीता है? तो पाकिस्तान को हरा करके भारत ने पुरुष हॉकी जूनियर एशिया कप का खिताब जीता है। भारत ने दो एक से हराया है किसको? पाकिस्तान को। दो एक से पाकिस्तान को हरा करके चौथी बार पुरुष हॉकी जूनियर एशिया कप का खिताब अपने नाम किया। भारत की ओर से अंगद वीर सिंह और अरिजीत हुंदुल सिंह ने एक गोल किया, जबकि पाकिस्तान की ओर से बरसत अली ने एक गोल किया। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन है आज के वीडियो का।
हाल ही में फोर्ब्स की रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे मूल्यवान फुटबॉल क्लब दोस्तों कौन सा हुआ है? तो रियल मैड्रिड है, जो कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर है। फोर्ब्स की रिपोर्ट के अनुसार रियल मैड्रिड लगातार दूसरी बार विश्व का सबसे मूल्यवान फुटबॉल क्लब बना। और रियल मैड्रिड की बात करें तो 6.07 बिलियन अमेरिकी डॉलर के मूल्य के साथ लगातार दूसरे वर्ष भी इस सूची में टॉप पे रहा है रियल मैड्रिड। तो रियल मैड्रिड ही फोर्ब्स की सूची के अनुसार विश्व का सबसे मूल्यवान फुटबॉल क्लब रहा। अगर इसकी बात करें तो zero six point zero seven billion अमेरिकी डॉलर के साथ दूसरे वर्ष ही सूची पर टॉप पर बना हुआ है रियल मैड्रिड। तो दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस सिक्स जून के, जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट daily current affair की क्लास के साथ। जय हिंद, जय भारत।